नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका News World India में। मैं हूं आपके साथ प्रद्युम्न शर्मा। एक नजर डालते हैं उत्तराखंड की खास खबरों पर। उत्तराखंड सरकार का बजट सत्र एक से 9 मार्च तक गैरसैंण में होगा। मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने इसकी घोषणा की है। मुख्यमंत्री ने बताया कि प्रदेश सरकार ने 1 मार्च से बजट सत्र शुरू करने का निर्णय ले लिया है, जो 9 मार्च तक चलेगा। हालांकि उन्होंने इस बात का खुलासा नहीं किया है कि बजट किस तारीख को पेश होगा। बजट सत्र गैरसैंण विधानसभा में करने का मुख्यमंत्री पहले से ही ऐलान कर चुके थे। आपको बता दें कि सरकार का इस बार का बजट विधानसभा चुनाव के लिहाज से महत्वपूर्ण माना जा रहा है। इसे चुनावी बजट की मिसाल भी दी जा सकती है। और वहीं उत्तराखंड में आज सुबह की शुरुआत कोहरे के साथ हुई है। पहाड़ से लेकर मैदान तक कोहरे का असर देखने को मिला। वहीं मौसम विभाग ने ऊधम सिंह नगर और अन्य मैदानी इलाकों में घने कोहरे का अलर्ट जारी किया है। साथ ही बुधवार से मौसम के करवट लेने के आसार हैं। विभाग ने प्रदेश के कई इलाकों में हल्की बारिश होने की संभावना जताई है। उत्तराखंड के आपदा प्रबंधन विभाग ने सोमवार को सिनेमाघर और थिएटर को पूरी क्षमता के साथ खोलने की अनुमति दे दी है। आपदा प्रबंधन ने सचिव एस ए मुर्गेश्वर ने इस संबंध में दिशा निर्देश सभी जिलाधिकारियों को भेज दिए हैं। SOP में आपस में पर्याप्त दूरी बनाकर रखना, मास्क लगाना, ऑडिटोरियम को सैनिटाइज करना शामिल है। SOP में कहा गया है कि भीड़भाड़ से बचने के लिए टिकटों को ऑनलाइन बुकिंग और अलग-अलग समय पर शो के आयोजन को बढ़ावा दिया जाए। कोरोना के कारण उत्तराखंड में सीमांत जिले के अंतिम रेलवे स्टेशन टनकपुर से ट्रेन सेवा शुरू हो गई है। सुबह आठ बजकर पच्चीस मिनट पर त्रिवेणी स्पेशल एक्सप्रेस सैंतीस यात्रियों को लेकर टनकपुर से शक्तिनगर के लिए रवाना हुई। ज्यादातर यात्रियों ने ऑनलाइन टिकट बुक कर अपनी सीट आरक्षित कराई हुई थी। स्टेशन के टिकट घर का सर्वर डाउन होने से छह सात यात्रियों को टिकट नहीं मिल पाई। Lalkuan विधानसभा के ग्रामीण क्षेत्रों में जंगली जानवरों के घुसने की बढ़ती घटनाओं पर वन विभाग पूरी तरीके से सतर्क है। वह ग्रामीण क्षेत्रों में जंगली जानवरों को रोकने के लिए वन विभाग द्वारा हर संभव प्रयास भी किए जा रहे हैं। यहां अपने कार्यालय पर आयोजित प्रेस वार्ता में पश्चिमी वृत्त के वन संरक्षक जीवन चंद पांडे ने कहा है कि ग्रामीण क्षेत्रों में आए दिन जंगली जानवर जैसे हाथी, बाघ, गुलदार के घुसने की सूचना वन विभाग को मिलती है, जिसको रोकने के लिए वन विभाग की टीम द्वारा तुरंत मौके पर पहुंचकर ठोस कार्रवाई भी की जाती है। उत्तराखंड में कोरोना संक्रमित के मामले थम गए हैं। बीते 24 घंटे में इक्यावन मरीज सामने आए हैं, जबकि चार मरीजों की मौत हो गई है। वहीं सक्रिय मरीजों की संख्या घटकर एक हज़ार इक्यासी पहुंच गई है। कुल संक्रमितों का आंकड़ा छियानवे हजार एक सौ अस्सी हो गया है। देहरादून जिले में सत्ताईस, हरिद्वार में नौ, नैनीताल में आठ, अल्मोड़ा में दो, उत्तरकाशी और चमोली में एक एक नया संक्रमित मरीज मिला है। फिलहाल इस बुलेटिन में सिर्फ इतना ही। बने रहिए News World India के साथ। नमस्कार।